प्रिय छात्र एवं छात्राओं, मैं आपका हिंदी विषय का शिक्षक महेंद्र धाकड़ और आज हम पढ़ेंगे हमारा सातवां अध्याय, जिसका नाम है गज़ल। कवि दुष्यंत कुमार का जन्म उत्तर प्रदेश के बिजनौर ज़िले के राजपुर नवादा गाँव में सन 1933 ईस्वी में हुआ था। इनके बचपन का नाम दुष्यंत नारायण था। इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं काव्य संग्रह में सूर्य का स्वागत, आवाज़ों के घेरे, साये में धूप, जलते हुए वन का वसंत। गीति नाट्य है एक कंठ विषपाई। उपन्यास है आपके छोटे छोटे सवाल, आँगन में एक वृक्ष, दोहरी ज़िंदगी। सन 1975 ईस्वी में अल्प आयु में इनका निधन हो गया था। हम हमारी कविता को समझेंगे। हमारा पहला पद्यांश है, कहाँ तो तय था चिरागा हर एक घर के लिए, कहाँ चिराग मयस्सर नहीं शहर के लिए। यहाँ दरख्तों के साये में धूप लगती है, चलो यहाँ से चलें और उम्र भर के लिए। प्रस्तुत काव्यांश पाठ्य पुस्तक आरोह भाग एक में संकलित गजल से अवतरित किया गया है। इसके रचयिता प्रसिद्ध कवि एवं गजलकार श्री दुष्यंत कुमार है। प्रस्तुत काव्यांश में कवि ने हमारी भारतीय राजनीति और समाज में जो दोष दिखाई देते हैं, उस ओर प्रबुद्ध जन का ध्यान आकर्षित करने के लिए दिशा निर्देश लिखे हैं। हमारे देश के नेताओं ने चुनाव के दौरान घोषणा की थी कि देश के हर घर को चिराग अर्थात सुख सुविधाएँ उपलब्ध कराएँगे। आज स्थिति ऐसी है कि शहरों में चिराग अर्थात सुविधाएँ उपलब्ध नहीं है। नेताओं की घोषणाएँ मिथ्या रही है। दूसरे शेर में कवि कहता है कि देश में अनेक संस्थाएँ हैं जो नागरिकों के कल्याण के लिए काम करती है। कवि उन्हें दरख्त की संज्ञा देते हैं। इन दरख्तों के नीचे छाया मिलने के बजाय धूप मिलती है। ये संस्थाएँ ही आम आदमी का शोषण करने में लगी है। चारों तरफ सारी भ्रष्टाचार फैला हुआ है। कवि इन सभी व्यवस्थाओं से दूर रहकर अपना जीवन बिताना चाहता है। वह देश में आमूल परिवर्तन के लिए नवयुवकों का आह्वान करता है। हमारा अगला पद्यांश है, न हो कमीज तो पाँवों से पेट ढक लेंगे, ये लोग कितने मुनासिब है इस सफ़र के लिए। खुदा नहीं न सही आदमी का ख्वाब सही, कोई हसीन नज़ारा तो है नज़र के लिए। उपयुक्त पंक्तियों में कवि ने भारतीय जनता की व्यवस्थाओं को उजागर करते हुए लिखा है कि ये लोग गरीब व शोषित जीवन को जीने पर मजबूर हैं। यदि इनके पास वस्त्र भी न हो तो ये पैरों को मोड़कर अपने पेट को ढक लेंगे। ये लोग कितने मुनासिब हैं इस सफ़र के लिए।
ये लोग गरीबी व शोषित जीवन को जीने पर मजबूर हैं। उनमें विरोध करने का भाव समाप्त हो चुका है। ऐसे लोग ही शासकों के लिए उपयुक्त हैं, मुनासिब हैं अर्थात उपयुक्त हैं, क्योंकि इनके कारण उनका शासन शांतिपूर्वक चलता है। खुदा नहीं न सही, आदमी का ख्वाब सही। कि संसार में भगवान नहीं है तो कोई बात नहीं, आम आदमी का वह सपना तो है। कहने का तात्पर्य यह है कि ईश्वर मानव की कल्पना में तो है, इस कल्पना के जरिए उसे आकर्षक दृश्य देखने के लिए मिल जाते हैं। इस तरह उनका जीवन व्यतीत हो जाता है। इस प्रकार कवि राजनीतिज्ञों के झूठे वायदों पर व्यंग करते हुए लिखता है कि वे हर घर में चिराग उपलब्ध कराने का वायदा करते हैं, परंतु यहाँ तो पूरे शहर में एक भी चिराग नहीं है। कवि को पेड़ों के साये में धूप लगती है, अर्थात आश्रयदाताओं के यहाँ भी कष्ट ही मिलते हैं। अतः हम हमेशा के लिए इन्हें छोड़कर जाना ठीक समझते हैं। वह उन लोगों के ज़िंदगी के सफ़र को आसान बताता है जो परिस्थिति के अनुसार स्वयं को बदल लेते हैं। मनुष्य को खुदा न मिले तो कोई बात नहीं, उसे अपना सपना नहीं छोड़ना चाहिए। थोड़े समय के लिए ही सही, हसीन सपना तो देखने को मिलता है। वे मुतमईन हैं कि पत्थर पिघल नहीं सकता, मैं बेकरार हूँ आवाज़ में असर के लिए। तेरा निज़ाम है सिलदे जुबान शायर की, ये एहतियात ज़रूरी है इस बहर के लिए। यहाँ कवि आम व्यक्ति के विश्वास की बात बताता है। आम व्यक्ति को विश्वास है कि भ्रष्ट व्यक्तियों के दिल पत्थर के होते हैं, उनमें संवेदना बिल्कुल नहीं होती। कवि को इसके विपरीत इंतजार है कि इन आम आदमियों के स्वर में असर हो, इनकी आवाज़ बुलंद हो। यदि आम व्यक्ति संगठित होकर विरोध करे तो भ्रष्ट व्यक्तियों का अंत हो सकता है। तेरा निजाम है सिलदे जुबान शायर की, ये एहतियात ज़रूरी है इस बहर के लिए। कवि शायरों और शासकों के संबंध में बताते हैं कि शायर सत्ता के खिलाफ लोगों को जागरूक करता है। इसके परिणाम स्वरूप सत्ता को क्रांति का खतरा महसूस होता है। वे स्वयं को बचाने के लिए शायरों की जुबान अर्थात कविताओं पर प्रतिबंध लगा सकते हैं। जैसे गजल के छंद के लिए बंधन की सावधानी जरूरी है, उसी तरह शासकों को भी अपनी सत्ता कायम रखने के लिए जन विरोध को दबाना जरूरी होता है। जिए तो अपने बगीचे में गुलमोहर के तले, मरे तो गैर की गलियों में गुलमोहर के लिए। अर्थात कवि बताता है कि जब तक हम अपने बगीचे में जिए, गुलमोहर के नीचे जिए, जब मृत्यु हो तो दूसरों की गलियों में गुलमोहर के लिए मरे। दूसरे शब्दों में, मनुष्य जब तक जिए वे मानवीय मूल्यों को मानते हुए शांति से जिए, दूसरों के लिए भी इन मूल्यों की रक्षा करते हुए बाहर की गलियों में मरे। आशा यह है कि व्यक्ति स्वयं स्वतंत्रता के साथ एवं स्वाभिमान पूर्वक जिए एवं दूसरों को भी इसी का अवसर प्रदान करे। इस प्रकार कवि हमें बता रहा है कि कुछ लोगों का विश्वास है कि पत्थर पिघल नहीं सकते। कवि आवाज़ के असर को देखने के लिए बेचैन है। शासक शायर की आवाज़ को दबाने की कोशिश करता है क्योंकि वह उसकी सत्ता को चुनौती देता है। कवि किसी दूसरे के आश्रय में रहने के स्थान पर अपने घर में जीना चाहता है, वह स्वाभिमान पूर्वक जीता व मरना चाहता है।
इस प्रकार साये में धूप गज़ल संग्रह से यह गज़ल का कोई शीर्षक नहीं दिया जाता, अतः यहाँ भी उसे शीर्षक न देकर केवल गज़ल कह दिया गया है। गज़ल एक ऐसी विधा है जिसमें सभी शेर स्वयं में पूर्ण तथा स्वतंत्र होते हैं, उन्हें किसी क्रम व्यवस्था के बहुत पढ़े जाने की आवश्यकता नहीं रहती। इसके बावजूद दो चीज़ें ऐसी है जो इन शेरों को आपस में गूंथ कर एक नई रचना की शक्ल देती है। एक, रूप के स्तर पर तुक का निर्वाह और दो, अंतर्वस्तु के स्तर पर मिजाज का निर्वाह। इस गज़ल में पहले शेर के दोनों पंक्तियों का तुक मिलता है और उसके बाद सभी शेरों की दूसरी पंक्ति में उस तुक का निर्वाह होता है। इस प्रकार हमारी यह गज़ल पूरी होती है।